स्वागत है आपका मेरी नई वीडियो में। चलिए बात करने वाले हैं crypto currency मार्केट के बारे में। फटाफट मैं आपके सामने यहाँ पर अपडेट रखने वाला हूँ। वीडियो बहुत इंपॉर्टेंट है, ध्यान से आपको देखनी है, हर एक अपडेट आपके लिए बहुत इंपॉर्टेंट है। तो आज हम बहुत इंपॉर्टेंट मुद्दे के ऊपर बात करने जा रहे हैं। आप सभी जानते होंगे एक व्यक्ति को जिनका मैं इस वीडियो में चर्चा करूंगा। हम बेसिकली आज बात करेंगे इंडिया में जो क्रिप्टो के ऊपर रेगुलेशन है, क्या होने वाला है इस रेगुलेशन में, और बड़े-बड़े जो लोग हैं क्रिप्टो के जो कि बहुत नामी गिरामी हैं, वो क्या सोचते हैं कि इंडिया में क्या क्रिप्टो लीगल होगा, इलीगल होगा। उनका व्यू पॉइंट बहुत इंपॉर्टेंट है, क्योंकि मेरे भाई इस इंडस्ट्री में वो लोग बहुत मेजर रोल प्ले करते हैं, काफ़ी लोग उनसे इन्फ्लुएंस होते हैं, और गवर्नमेंट भी देखो इन दी एंड उन लोगों की ही बात यहाँ पर सुनने वाली है जब क्रिप्टो की बात उठेगी। ठीक है, अब सीधा बात करेंगे हम, लेकिन उससे पहले कुछ और इम्पोर्टेंट अपडेट मैं आपको यहाँ पर दे देता हूँ। तो सबसे पहले bitcoin की बात कर लेते हैं यहाँ पर। तो 24,200 300 के करीब ट्रेड कर रहा है, 24,800 का रेजिस्टेंस है, ये मैंने ऑलरेडी आपको बता दिया है पिछली वीडियो में भी, पिछली दो वीडियो से आपको मैं बता रहा हूँ। तो मेरे भाई मेरे ये लेवल बहुत इंपॉर्टेंट है, 24,800 आपको ये लेवल्स वॉच आउट करने हैं, उसके बाद आपको चाहें तो आप ट्रेड कर सकते हैं। अच्छा, आज मैं टेलीग्राम में हो सकता है कि आपके साथ कुछ कॉल शेयर करूं, तो मेक श्योर कि आप मुझे टेलीग्राम पर फॉलो कर लें। कमेंट बॉक्स में लिंक मैं आपके लिए रख देता हूं। बाकी टीएलएम की जो पोजीशन है वो अभी अपनी ओपन है, बाकी और जो होंगी पोजीशन मैं आपको टेलीग्राम पे यहाँ पर बता दूंगा। चलिए नेक्स्ट अपडेट की तरफ यहाँ पर बढ़ते हैं। तो bitcoin को अभी तक मतलब कितने दिन हो गए bitcoin को आए हुए मार्केट में? crypto currency मार्केट तो bitcoin के बाद ही आई है, लेकिन bitcoin को कितना टाइम हो गया तो मैं आपको बता दूं 4956, यानी कि सिर्फ 44 डेज बाद bitcoin को, यानी कि एक महीने, एक महीना दो तीन दिन बाद 5000 दिन हो जाएंगे bitcoin को मार्केट में एग्जिस्ट करते हुए। अभी 5000 दिन यानी कि 365 दिन एक साल में हो गए। इतने सालों में bitcoin ने 4 बार एटीएच बना लिया, 3 बार एटीएच बना लिया, 3 बार नीचे आ गया। ठीक है, तो लोग क्या होता है जब ऊपर पहुंच जाता है bitcoin ही bitcoin करते हैं, लेकिन जब प्राइस नीचे आ जाता है तो bitcoin यहाँ पर उनके लिए बुरा हो जाता है। तो ऐसा नहीं है bitcoin ने सबकी बोलती बंद करी है जिन्होंने bitcoin को गलत बताया है। तो आप हॉडल करके रखो, bitcoin अपना एटीएच फॉर श्योर जाएगा ही। ठीक है, नेक्स्ट अपडेट की तरफ यहाँ पर बढ़ते हैं। तो नेक्स्ट अपडेट आपकी shiba inu की है। तो मेरे भाई shiba inu की अपडेट ये है कि पिछले 24 घंटे में 225 मिलियन shiba inu बर्न कर दिए गए। बर्न रेट की बात करें तो 414%। तो अभी भी जो बर्निंग है वो आपकी मिलियंस में ही है, बिलियंस में नहीं गई है ना। कम्युनिटी चाहती है कि जो बर्निंग है वो और की जाए। अब हो सकता है कि आने वाले टाइम में आपको बर्निंग और अच्छा रेट दिखे shiba inu में। चलिए अब बात करने वाले हैं उस मुद्दे के बारे में जिसके लिए मैं ये वीडियो क्रिएट कर रहा हूँ। तो बात करेंगे क्रिप्टो रेगुलेशन के ऊपर, बहुत इंपॉर्टेंट अपडेट है। तो आपके डिस्प्ले पर अब एक ट्वीट आएगा, आप ट्वीट को पढ़ सकते हैं, मैं आपको बता देता हूँ।
Don't be concern about crypto regulation in India, let's be excited that regulatory process is under way in India, eventually India will follow global regulation. अब मतलब क्या है इसका, ठीक है। अगली एक और लाइन है, it's important to be an first mover, build today so you can grow as regulation gets clear. अच्छा, इन्होंने क्या कहा है, निश्चल शेट्टी वजीरएक्स के फाउंडर है, इंडिया का सबसे टॉप एक्सचेंज है वजीरएक्स। इन्होंने कहा है कि अगर आप इस समस्या में हो कि भैया इंडिया में crypto Ban होगी, रेगुलेट होगी, तो ऐसा बिल्कुल मत करो, क्योंकि कोई फ़ायदा नहीं है इस चीज़ का। मैंने भी आपको यही कहा है कई बार। देखो, आज इंडिया चाहे आज की डेट में इंडिया आपका क्रिप्टो को बैन भी कर दे, लेकिन कल पूरी जब दुनिया एक्सेप्ट करेगी तो किसी भी हालत में इंडिया को एक्सेप्ट करना ही पड़ेगा। तो अगर आप इस बात से कंसर्न्ड हो कि यार bitcoin Ban हो जाएगा, ऐसा कुछ भी नहीं होने वाला। काफ़ी मेरे भाई क्वेरी आती हैं, तुम्हारे रात दिन मेरे पास मैसेज आते हैं कि भैया क्या crypto Ban हो जाएगी, क्या अपना जो पैसा है हम वजीरएक्स से निकाल के इसमें डाल दें, बाइनेंस पे चले जाएं। तो यार ऐसे क्वेश्चन आप सामने मत रखो, क्योंकि रेगुलेशन आज नहीं है तो कल क्रिप्टो के ऊपर आनी है। Let's be excited that regulatory process is under way in India. भैया हमें खुश होना चाहिए कि कम से कम क्रिप्टो के ऊपर बात तो हो रही है इंडिया में। आज तक तो बात ही नहीं होती थी क्रिप्टो के बारे में, लेकिन चलो अब बात तो की जा रही है। कहते ना कि चलो नाम तो हुआ बेशक बदनाम होके हुआ, तो वही वाली बात है। चलो बात तो हो रही है क्रिप्टो के बारे में, ये बहुत इंपॉर्टेंट है। Eventually India will follow global regulation. देखो पूरी दुनिया में एक्सेप्टेंस हो रही है bitcoin की, कल नहीं परसों नहीं तो पल्ले दिन यानी कि अगले दिन bitcoin को एक्सेप्ट करना ही पड़ेगा। और bitcoin एक ऐसी चीज़ है मेरे भाई जो कि आज आप चाहे तो बैन भी कर दो, ठीक है, लेकिन डिसेंट्रलाइज्ड है। bitcoin का जो कोर मोटिव है ना वो वही है कि उसके ऊपर कोई बैन नहीं लगा सकता। Made for the people, by the people, for the people, ठीक है, ये पूरा उसका वो है। Let's important to be easy mover first. हाँ, फ़ायदा हमें होता है यार कि हम सबसे पहले एक्सेप्ट कर लेते। वही है बिजनेस में आपको नहीं देखा होगा, जो बिजनेस में पहले आइडिया लेके आता है वो फर्स्ट मूवर बन जाता है, फिर दुनिया उसको कॉपी करती है। लेकिन चलिए हम अगर फर्स्ट मूवर भी नहीं बनते तो इसका मतलब ये नहीं कि Crypto India में बैन हो जाएगी। सो टुडे आपका जो फोकस है वो पूरा होना चाहिए मेरे भाई, ना कि रेगुलेशन के ऊपर। आप अपना फोकस बनाओ लर्निंग के ऊपर, कैसे लर्न करेंगे, फंडामेंटल टेक्निकल कैसे करेंगे, वो तो होना ही है जो होना है। देखो ऐसा है, आप जिस स्कूल में पढ़ते थे, कॉलेज में पढ़ते थे, आपको क्या ये दिक्कत होती थी भैया स्कूल के टीचरों का जो फीस है वो कैसे जाएगी? आपको कभी ये दिक्कत होती थी? या आपको ये दिक्कत होती थी यार मैं अपना ये जो सब्जेक्ट है इसमें कैसे पास करूँगा, कैसे टॉप मारूंगा? आपको अपने सब्जेक्ट में दिक्कत होती थी, ना कि ये कि भैया स्कूल के टीचर की फ़ीस कैसे जाएगी, है ना, ये जो है ये सीलन आ रही है यहाँ पर, इसको कैसे सही होगी स्कूल में। ऐसा तो नहीं होता ना स्कूल कॉलेज में। आपका बस आपका काम वही होता है जो कि as a student as a student आपका अच्छे नंबरों से पास होना। अब आप ट्रेडर हो तो आप ये मत घबराओ कि इंडिया में रेगुलेशन होगी नहीं होगी, फॉर श्योर होगी, लेकिन आपका काम अच्छा ये है अभी कि आप पूरा पूरा फोकस करो लर्निंग के ऊपर, आप पूरा पूरा फोकस करो कि किस तरह से आप अपने स्किल डेवलपमेंट करो, आप अपने कैसे पोर्टफोलियो को मैनेज करो, आप कैसे अपना रिस्क टू रिवॉर्ड का यूज़ करो। ये सारी आपकी आज की चर्चा है। ये कोई एक ऐसी वीडियो नहीं है जिसमें कि मैं आपको कहूँ कि मैंने आपको न्यूज़ेस दी हैं, लेकिन ये एक टॉपिक के ऊपर मैंने आपसे बात करी है जो मुझे लगता है मेरे विचार ये हैं। आप बताइएगा कि आपको मेरे विचार कैसे लगे, अच्छे लगे तो प्लीज़ लाइक कर देना, चैनल के साथ अभी तक नहीं जुड़े तो जुड़ जाना। मिलता हूँ मैं आपको नेक्स्ट वीडियो में। Bye, take care and be safe.